आजकल की फास्ट लाइफ में हमें हर चीज़ फास्ट चाहिए होता है, इंस्टेंट चाहिए होता है। तो चलिए बनाते हैं homemade इंस्टेंट frooti जो हेल्दी भी होगी क्योंकि घर की बनी हुई है और टेस्टी और बनाने में बहुत आसान। तो एक मिक्सर जार में मैंने दो आम ले लिए हैं mango, और उसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए हैं। एक कच्ची कैरी थी छोटी वाली, उसको भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, मिक्सर जार में ऐड कर दिया है। और एक कप पानी, छोटे कप का पानी ऐड कर दिया है। अभी इसे कर लेंगे ग्राइंड। ग्राइंड करने के बाद हम इसे छान लेंगे। छानेंगे क्यों? क्योंकि हमें एक स्मूथ पेस्ट चाहिए। छानने से ये होगा अगर थोड़े बहुत पार्टिकल्स रह भी गए होंगे वो छन्नी में आ जाएंगे स्ट्रेन करने के समय। अगर ये पेस्ट बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और नहीं स्ट्रेन हो रहा है तो आप इस पर थोड़ा-थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं और पूरा जो पेस्ट है अच्छे से वो स्ट्रेन हो जाएगा। मेरा इतना ज़्यादा थिक नहीं था इसलिए हो गया था, लेकिन एंड में थोड़ा सा जो बच गया था मिक्सर जार में उसको मैंने पानी डाल दिया था और फिर स्ट्रेनर के अंदर डाल के अच्छे से स्मूथ बना लिया था और इसे छान लिया था। तो थोड़े ही देर में पूरा पेस्ट निकल आ गया था। अब जब ये पेस्ट निकल आएगा तब इसके अंदर हम स्वीटनर ऐड करेंगे। स्वीटनर आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। आ, मतलब अगर आपको मिश्री ऐड करना है, वो जो खड़ी शक्कर होती है वो ऐड करना है तो आप वो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो मैं यहाँ पे नॉर्मल शुगर ऐड करूँगी। ये देखिए, ये इतना सा जो है पार्टिकल्स वो रह गया था, वो हम निकाल के साइड में रख देंगे। अब इसमें मैंने दो टेबलस्पून के करीब, मतलब दो बड़ा चम्मच इसमें मैंने चीनी ऐड किया है, शुगर ऐड किया है। अब उसके बाद हम इसे लेके चलते हैं गैस स्टोव पर और स्टोव ऑन कर देंगे और इसे हम पका लेंगे। पाँच मिनट तक पकाना है। इतना पकाना है कि इसमें बॉईल अच्छी तरीके से आ जाए और ये जो पेस्ट है आप देखोगे थोड़ा सा पतला होने लगेगा, थिन होने लगेगा, तो हमारा frooti कॉन्सेंट्रेट बनके रेडी हो जाएगा। तो इसको थोड़ी देर बॉईल आने देंगे, कॉन्स्टेंटली थोड़ा चलाते रहें इसको, तो ये बॉईल आ जाएगा। अब देखिए हल्का हल्का बॉईल आना स्टार्ट हो गया है और आपका देख सकते हो इसका टेक्सचर भी थोड़ा थोड़ा चेंज होना स्टार्ट हो गया। और जब पूरा बॉईल आ जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद इसे हमें रूम टेम्परेचर पे ठंडा करना है। इसमें और चीज़ भी डलेगी तो वीडियो में बने रहिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक नींबू का रस और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसे आइस ट्रे में पोर कर देंगे। मैंने ये सिलिकॉन आइस ट्रे मैं यूज़ कर रही हूँ, आपके पास जो भी आइस ट्रे है आप उसमें पोर कर दें, उसके अंदर डाल दें और इसको फ्रीज़ कर लेंगे। फ्रीज़ करने के लिए ओवरनाइट भी फ्रीज़ कर सकते हो या सात आठ घंटे में भी ये फ्रीज़ हो जाएगा। इतना फ्रीज़ करना है कि ये जो हम डाल रहे हैं ये आइस फॉर्म में हो जाए, क्यूब्स में हो जाए कि आराम से हम इसे निकाल सकें।
आप चाहें तो इसके अंदर ही रख सकते हैं आइस बनाकर, या फिर आप एक प्लास्टिक बैग में जो ज़िपलॉक बैग होता है उसमें भी हम रख सकते हैं और जो जब भी ज़रूरत पड़े आप निकाल के यूज़ कर सकते हैं। कैसे इसे यूज़ करेंगे वो भी मैं आपको अभी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये हो चुका है और जब हम मैं इसको फ्रीज़ कर दूँगी तो एकदम सेट हो जाएगा। जब भी निकालना होगा इसको क्यूब्स की तरह निकालेंगे और बस यूज़ कर लेंगे। तो चलते हैं और इसे हम फ्रीज़र में फ्रीज़ कर लेते हैं और फिर आगे दिखाती हूँ इसको यूज़ हम कैसे कर सकते हैं। जब भी बाहर से आए, गर्मी लग रही है, frooti पीने का मन है, तो क्या करना है, हमें एक ग्लास लेना है। ग्लास में बर्फ़ डालिए। अगर बर्फ़ नहीं डालना है तो अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन ठंडा ठंडा पीते हैं तो मज़ा आता है। उसके बाद इसमें frooti का जो वो क्यूब्स थे वो डालिए। मैंने इसमें तीन डाला है, आप चाहें तो तीन से ज़्यादा डाल सकते हैं, जैसे कि चार डाल दो, पाँच डाल दो, लेकिन तीन चार इनफ हो जाएगा एक ग्लास के लिए। और फिर इसके अंदर ठंडा ठंडा पानी ऐड कर दीजिए और इसे मिक्स कर दीजिए। थोड़े देर हम इसे मिक्स करेंगे ना तो ये सारा डिज़ोल्व हो जाएगा और frooti फॉर्म में आ जाएगा। बस ठंडा ठंडा सर्व कीजिए और homemade frooti इंजॉय कीजिए। बिल्कुल frooti तरह लगता है। और सबसे अच्छी बात, आप बच्चों को आराम से दे दीजिए क्योंकि ये घर में बना हुआ है, एकदम सफाई से बना हुआ है। बस यही था वीडियो, और आगे भी इन और वीडियो देखने के लिए आपको मिलेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब।